अब वाश्कार दोस्तों सागत आपका सत्यन स्टीट चेनल में आज में बात करूँगा जीमिल एकाउंट की बारे में अपने अबसे इस वीडियो को पूरा देकिके मैं आपको कुछ steps बता रहा हूं उनको एकडम एक स्कूर रखिये आपको फॉर बीजडुर से वीडियो के सस dissol bh suggesting आपको कुछ steps बताऊंगा जिससे कि आपका account एक्टम secure रहेगा और यह steps को follow कीजिए और आप चेक कीजिए कि यह settings आपके account में enabled हैं की नहीं है तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं step 1 recovery email accounts में जाएंगे manage your google account पे click करेंगे security में जाएंगे recovery email पे click करेंगे add an email address password डालेंगे यहाँ पे हमको email id एड करना है secondary email id अगर आपके account में कुछ unusual activity होती है तो इस email id पे आपको notification आ जाएगा यह फिर आप password बूल जाते हैं तो इस email id के तुरुग password recover कर सकते हैं इसके बाद आएंगे step 2 recovery phone फिससे security में जाएंगे recovery phone पे click करेंगे password डालेंगे add recovery phone पे click करेंगे और यहाँ पे mobile number प्रवाइड करेंगे जो हम यूज कर रहे हैं आपके mobile पे code आएगा वो code आपको यहाँ पे डालना है अगर आप password भूल जाते हैं आपका account किसी वेज़र से log हो जाता है तो आप इस number के थुरू आपका password reset कर सकते हैं और ID unlock कर सकते हैं step 3 two step verification फिससे security में जाएंगे two step verification पे click करेंगे get started पे click करेंगे password डालेंगे so more option पे click करेंगे text message और voice call पे click करेंगे mobile number प्रोवाइड करेंगे और next करेंगे आपको फिर से code आएगा जो आपको यहाँ पे enter करना है और next करेंगे turn on पे click करेंगे और आपको two step verification on हो गया है अगर किसी को आपका password मालूम पड़ जाता है और login करने की कोशिश करता है तो उसको two step में verify करना पड़ेगा आपके mobile पे भी verification आएगा जब आप अलाओ करेंगे उसके बाद ही वो login कर सकता है और आपको पता चलेगे कोई आपका account login करने की कोशिश कर रहे है sign in with backup code security में जाएंगे backup codes में जाएंगे setup पे क्लिक करेंगे इसमें 10 code generate हो जाएंगे in codes को आप print करके रख लेजे और emergency में आपको ये काम आएंगे अगर आपका phone आपके पास नहीं है तो in code को use करके आप login कर सकते हैं एक code आप एक ही बार use कर सकते है मैंने 3rd party app हम कुछ apps डाउनलोड करते हैं जिनको हमको access देना पड़ते हैं अगर आप वोई app यूज नहीं करते हैं तो आप यहां से इसको remove कर सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया